हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। सो गाइज, आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी के लिए एक नया अपडेट है जो कि सीधा एनटीए की तरफ से निकल के आ रहा है। अकॉर्डिंग टू मी, मेरे अनुसार आप लोगों को ये अपडेट ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि ये जो अपडेट है इससे आपको ये आइडिया होगा कि किस तरीके के क्वेश्चन एनटीए आपसे पूछने वाला है। इसके अलावा वो स्टूडेंट जो कि फर्स्ट टाइम ऑनलाइन एग्जाम देने वाले हैं तो उनको भी एक बेसिक आइडिया होगा कि जो हमारा एग्जाम है, जब हम सेंटर पे एग्जाम देने के लिए जाएंगे तो किस तरीके से अपने को एग्जाम देना है। ओके, तो मैं अगर टोटल मिला के बात करूं तो एनटीए ने आपका जो मॉक टेस्ट है वो रिलीज करा है और उसमें किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे पूछने वाला है वो अपने को यहाँ पर बताया गया है। सो अपने को इस मॉक टेस्ट को जरूर यहाँ पे गाइस देना चाहिए। ओके, तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं और आपको डिटेल से बताते हैं कि किस तरीके से आपको मॉक टेस्ट देना है। अगर आप डायरेक्ट यहाँ पे देखेंगे एनटीए की वेबसाइट पे तो आपको वो नजर नहीं आएगा, कहाँ से आपको इसका मॉक टेस्ट मिलेगा वो मैं आपको क्लियरली इस वीडियो में बताऊंगा गाइस। ओके, बट अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को भी लाइक करिए, ताकि इसी प्रकार की जो वीडियोज है हम आपके लिए आगे भी बनाते रहे। तो अब क्या करना है अपने को, सबसे पहले एनटीए का जो वेबसाइट है उस पर विजिट करना है। ओके, जब एनटीए की वेबसाइट पे आ जाएंगे तो कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो अपने आ, सामने शो करेगा। यहाँ पे अपने को एक आ, जो है सेक्शन बना हुआ दिख रहा है मॉक टेस्ट का, तो सिंपली करना है क्या, इस पर अपने को क्लिक कर देना है। ओके, जैसे ही हमने इस पर क्लिक करा तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने आ गया। अब देखिए, डायरेक्ट पहले क्या होता था कि यहाँ से आपको जो है आ, अपना जो पेपर है वो सिलेक्ट करना पड़ता था, यानी कि किसके लिए आप मॉक टेस्ट देना चाहते हो, लाइक जेएनयू के लिए तो जेएनयू सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद पेपर सिलेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ से आपको ये शो नहीं करेगा CUET वाला। नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक है। ओके, एनटीए क्या है कि सब कुछ मतलब सारी चीज़ें अपने को नहीं यहाँ पे देगा। ओके, आ, ये क्या आ रहा है यहाँ पे, इसको पहले हम लोग नो कर देते हैं, ये नहीं होगा, इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा तब जाके ये होगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे इसमें कुछ नहीं करना है, अपने को डायरेक्ट क्लिक here पे क्लिक कर देना है। अरे ये क्या बोल रहा है, tab limit, one second guys, one second. ठीक है, अब करना है अपने को इस पर क्लिक here. Click here जैसे ही हमने करा तो किस जो है कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो हमारे सामने ओपन हो गया। यहाँ पे अपने को एग्जाम का जो है नेम देना है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है CUET UG 2022, तो सिंपली अपने को इस पे क्या करना है, क्लिक कर देना है। ईयर सिलेक्ट करना है, ईयर में अभी कुछ नहीं दिया है क्योंकि फर्स्ट टाइम एग्जाम हो रहा है तो ऑल आ गया, ऑल पे कर दो। मंथ में भी आपको ऑल कर देना है क्योंकि अभी एग्जाम हुआ नहीं है। अब यहाँ पे देखिए आगे आ रहा है आपका paper and subject. Okay, paper में जो है आपको क्या सिलेक्ट करना है, लाइक अब देखिए यहाँ पे सब कुछ तो नहीं दिया है, जैसे लैंग्वेज वाले जो कोर्स है वो यहाँ पे दे दिए, जैसे मैथ्स का आपका आ गया है, and Nepali, physics, Tamil, Telugu, ये सारा है। मास मीडिया है, मलयालम है, कन्नाडम, इटालियन, ये इसमें कुछ दिया हुआ है। तो अपने को जैसे अगर हमें देखना है, जैसे हम हिस्ट्री का यहाँ पर लेते हैं, लाइक हिस्ट्री पेपर को सिलेक्ट करते हैं और उसमें लैंग्वेज, अब देखिए लैंग्वेज यहाँ पे केवल इंग्लिश दे रखा है, तो स्टूडेंट का ये क्वेश्चन होगा, ज़रूर होगा कि सर यहाँ तो केवल इंग्लिश दे रहा है, जबकि हमें तेरह लैंग्वेज के अंदर पेपर यहाँ पे देने का मौका मिल रहा है, तो यहाँ पे क्यों नहीं शो कर रहा है। तो देखिए एनटीए ने एक छोटा सा फॉर्मेट दिया है कि किस तरीके से क्या रहने वाला है। इंग्लिश थोड़ा ईजी होता है इसलिए यहाँ पर इंग्लिश दिया गया है। बाकी आपका जो पेपर है वो थर्टीन लैंग्वेजेस में होगा, जैसा कि आपको जो एनटीए का प्रोस्पेक्टस था उसमें भी बताया गया था। बट फिलहाल हम लोग इंग्लिश यहाँ पे कर लेते हैं और स्टार्ट मॉक टेस्ट पे क्लिक करते हैं गाइज। ओके, वन सेकेंड, थोड़े टेप ज़्यादा इसमें खुल रखे है इसलिए ये इस तरीके का शो कर रहा है। ओके, सो हम लोग देख लेते हैं। तो हम लोग स्टार्ट मॉक टेस्ट पे क्लिक करते हैं। जैसे हमने क्लिक करा तो कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो हमारे सामने आ गया गाइज। यहाँ पे आपको ये सारा देख लेना है, यानी कि आप क्या करेंगे तो किस तरीके से रहेगा, इस पर टिक कर देना। टिक करने के बाद आपको प्रोसेस पे क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक करा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपका जो पेपर है वो खुल चुका है। इस तरीके का फॉर्मेट आपको दिखेगा। एक तरफ आपको क्वेश्चन का पूरा लिस्ट दिख रहा है, वन टू थ्री करके ऐसे। ओके, पचास क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब मैं इसकी गारंटी नहीं देता कि पचास क्वेश्चन ही आपसे ये वहाँ पर पूछेगा। आपको पता है कि जनरल टेस्ट में साठ क्वेश्चन आपके आपको करने हैं मैक्सिमम। ओके, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे। तो इस तरीके से आपको दिख रहा है। देखिए यहाँ पे सिंबल भी बने हुए हैं, जैसे नोट विजिट क्वेश्चन पे ये है, आंसर पे ग्रीन दिख जाएगा, नोट आंसर पे आपको रेड दिखेगा। ओके, मार्क्स फॉर रिव्यू के लिए दिख जाएगा, आंसर के लिए। तो ये सारा आपको यहाँ से पढ़ना होगा, जब आप एग्जाम देंगे तब भी आपको ध्यान में देना है। ओके, जैसे अब यहाँ पे ऊपर क्वेश्चन नंबर लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन लिखा हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन लिखा हुआ है, which of this sites of Harappan civilization belong to Haryana. Okay, यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से हरियाणा से संबंधित कौन सा है। ओके, कौन सा ऑप्शन जो इन चार में से है जो हरियाणा से संबंधित है। तो आपको इस क्वेश्चन को रीड करना है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, कालीबंगा, तो कालीबंगा तो आपका हनुमानगढ़ जिले के अंदर आता है, लोथल आपका गुजरात के अंदर आता है। ओके, अब आगे वाला ऑप्शन इसमें है बनावली, तो आपका बनावली हरियाणा में पड़ता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो थर्ड वाला हो जाएगा, यानी कि बनावली कहाँ है, हरियाणा में। और ये वही पूछ रहा है कि हड़प्पा जो सभ्यता है उसके अंदर जो हरियाणा जो है ये कहाँ से संबंधित है, तो बनावली हरियाणा। ओके, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अपने को यानी कि थर्ड वाला हो गया, तो अब हम जो है सी पे क्या कर देंगे, टिक कर देंगे और उसके बाद सेव पे जो है हम लोग क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो अपना ये जो आंसर है इसका आंसर हो जाएगा। वन सेकेंड, अच्छा ये फिर से वही इश्यू आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है गाइज, ये थोड़ा नेटवर्क का इश्यू है। बाकी आप जो है जैसे इस क्वेश्चन का आंसर कर दिए और फिर जो है आपके सामने आगे वाला क्वेश्चन यहाँ पे जो है ओपन हो जाएगा। ओके, ये कुछ नेटवर्क का इश्यू है, बाकी यहाँ पे नहीं आएगा। ओके, सो गाइस कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ नेटवर्क का इश्यू है। अगर हम लोग क्लियर कर रहे हैं तो क्लियर हो रहा है। सी पे हमने टिक करा और सेव पे करा। वन सेकेंड में रिफ्रेश करता हूँ इसको। I think refresh भी नहीं हो रहा है, मे बी ये कुछ नेटवर्क का इश्यू होगा। बाकी आप लोग जो है यहाँ पे विजिट करके और इस तरीके से जो मॉक टेस्ट है उसको दे सकते हो गाइस। ओके, तो एनटीए की वेबसाइट पे आप लोगों को, हाँ मैंने कहा था ना कुछ नेटवर्क का ही यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ, उसी की वजह से ये मॉक टेस्ट आपका रुक गया था। तो मेरा कहने का मतलब यही था, ये वीडियो बनाने का मतलब यही था कि आप लोग इस वेबसाइट पे विजिट करो एनटीए की और ये जो मॉक टेस्ट है उसको आप लोग दो, ताकि आपको बेसिक आइडिया हो कि किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछ रहा है। जैसे कि आपका हड़प्पा सभ्यता से पूछ लिया, उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके बाद मुगल एम्पायर के, दिल्ली सल्तनत, है ना, तो इन सब के क्वेश्चन यहाँ पे इस मॉक टेस्ट में गाइज आपके दिए गए थे। मैं इसको जो है काफ़ी अच्छे से देख चुका हूँ हिस्ट्री वाले को, तो आप लोग भी जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके मॉक टेस्ट दे सकते हो गाइज। तो इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।